My YouTube channel thinktechnicallyera. आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि CBSE वालों ने क्लास नाइन्थ और टेंथ के लिए जो उनका आईसीटी का कंप्यूटर का सिलेबस है वो अपनी वेबसाइट पर अपलोड कर दिया है। तो वेबसाइट है cbseacademic.in.in। आप इस वेबसाइट पर विजिट करेंगे और यहाँ पर डिफरेंट लिंक्स बने हैं। आप स्किल एजुकेशन पर जाएंगे, स्किल एजुकेशन के बाद जाने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। आप लेटेस्ट जो अभी सेशन चल रहा है 2021 पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर नाइन्थ और टेंथ दोनों फर्स्ट यहाँ पर लिंक आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। So this one is information technology code 402 for class 9th and 10th। फिलहाल हम क्लास 10th के लिए डिस्कस करेंगे। तो आप यहाँ से इसको डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद इसको मैंने यहाँ से पहले से डाउनलोड किया है। तो ये सिलेबस है, इसमें आप देख सकते हैं CBSE department of skill education curriculum for session 2021 code 402। तो इसका जो जॉब रोल है वो है डोमेस्टिक डाटा एंट्री ऑपरेटर। इसमें सबसे पहले डोमेस्टिक डाटा एंट्री ऑपरेटर के बारे में बताया, जो हम IT and ITES enable जो कंपनीज है उसमें ये यूज़ करते हैं डाटा एंट्री ऑपरेटर। उसके बाद यहाँ पर individuals are responsible to provide daily work reports जो उसमें होती हैं डेली आवर्स बेसिस पर, और इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबल होते हैं for electronic entry of data from client side to the office. ये सारा कुछ यहाँ पर बताया गया और जो इसकी आउटकम आएगी उसके बारे में बताया गया है। Apply effective oral and written communication to interact with people, customers, identify principal components of computer system। उसमें आपके डेमोस्ट्रेट आप करेंगे self management skills, ability to provide self analysis, demonstrate करेंगे knowledge of importance of green skills in meetings और अदर जो भी डेवलपमेंट्स होती हैं एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन के लिए, कैसे आप सेफली वर्क करेंगे कंप्यूटर पर, उसको स्टार्ट कैसे करेंगे, ओपन कैसे करेंगे, किसी सॉफ्टवेयर को उसको एग्जिट कैसे करेंगे, सिस्टम को शट डाउन कैसे करेंगे, और प्रॉपरली आप डाटा एंट्री प्रोसेस को कैसे यूज़ करेंगे, कलेक्ट कैसे करेंगे necessary information according to query, और लॉग कैसे करेंगे any decision about query on the data entry taking form. उसके बाद rules and guidelines for data entry क्या होंगी, कैसे आप क्यूरीज को हैंडल करेंगे। उसके बाद undertake data entry with speed and accuracy से कैसे करेंगे, तो ये सारा कुछ यहाँ पर बताया गया। और आइडेंटिफाई करेंगे, कंट्रोल करेंगे जो भी हैजर्ड्स आती हैं आपको वर्क प्लेस में, जो कि डेंजर और थ्रेट्स होते हैं, और उसकी सेफ्टी और हेल्थ के लिए आप कैसे यूज़ करेंगे। तो उसके यहाँ पर कोर्स ऑब्जेक्टिव बताए गए हैं। तो यहाँ पर बताया गया है जो स्टूडेंट्स हैं उनको इंट्रोड्यूस होगा यहाँ पर फंडामेंटल कंसेप्ट किस किस के, डिजिटल डॉक्यूमेंटेशन, जिसमें हम उसके बाद डिजिटल डॉक्यूमेंटेशन आपका पावर पॉइंट हो गया, प्रेजेंटेशन हो गई, डिजिटल स्प्रेडशीट आपका अपना हो गया एक्सेल, सॉरी डिजिटल डॉक्यूमेंटेशन आपका हो गया MS Word, digital spreadsheet Excel और डिजिटल प्रेजेंटेशन आपका हो गया एमएस पावर पॉइंट। डाटाबेस आपका होगा, इसमें एमएसएसएस आप यूज़ कर सकते हैं, सीक्वल यूज़ कर सकते हैं, और इंटरनेट में जो सिक्योरिटीज़ होती हैं वो हम यूज़ करेंगे। तो इसके कौन कौन से ऑब्जेक्टिव हैं कि आप उसको कैसे फैमिलाइज करेंगे IT और IT जो इनेबल्ड सर्विसेज होती हैं, और उसको डाटा एंट्री जो होती है उसको डीप में कैसे ट्रेनिंग लेंगे, इंटरनेट और इंटरनेट के टूल्स, प्रैक्टिकल नॉलेज किसकी तीनों की जो मैंने आपको बताया ऊपर, डॉक्यूमेंटेशन, एमएस वर्ड, एक्सेल और प्रेजेंटेशन की, और डाटाबेस की फुल्ली नॉलेज इसके जो भी अभी अपडेटेड चल रही है, सो that आप डिजिटल रिकॉर्ड कीपिंग मेंटेन कर सकें।
और ये सारी जो चीज़ें हैं केपेबल होती हैं आपके, जो भी आपने एम्प्लॉयमेंट लेनी है प्राइवेट सेक्टर में, पब्लिक सेक्टर में, मिनिस्ट्रीज़ में, कोर्ट्स में, हाउस ऑफ पार्लियामेंट्स में एंड स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज में। तो इसके कौन कौन सी आपकी स्किल डेवलप करनी है, डाटा एंट्री और कीबोर्डिंग स्किल्स, उसके बाद digital documentation, digital presentation, electronic spreadsheet, databases के कंसेप्ट और इंटरनेट टेक्नोलॉजीज। इसके साइलेंट फीचर्स यहाँ दिए गए हैं, वही ऑफिस एप्लीकेशंस हो गई, कंप्यूटर ऑपरेशंस हो गए, क्लरिकल वर्क हो गया, एडमिनिस्ट्रेटिव टेक्निक्स हो गई, डाटा एनालिसिस। तो ये सारे इसके साइलेंट फीचर्स हैं। इसमें दिया भी गया as a data entry operator analyst one should improve their computer skills. सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आजकल टेक्नोलॉजी के टाइम में आपको सबसे पहले अपनी कंप्यूटर स्किल्स इंक्रीज करनी होगी, लिटरेसी स्किल्स इंक्रीज करनी होगी, जो कि सारा कुछ यहाँ बताया गया है। और नाउ यहाँ पर आपका बताया गया टोटल मार्क्स, आपको पता हंड्रेड का एग्जाम होगा जिसमें आपकी थ्योरी होगी फिफ्टी की और थ्योरी का प्रैक्टिकल होगा। उसके बाद स्कीम्स ऑफ यूनिट्स दिए गए हैं, तो आपको पता है क्लास टेंथ में जैसा पिछला था एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स, इसमें आपको फाइव चैप्टर्स आएंगे जो कि आपका टू हंड्रेड आवर्स के होंगे, जिसमें आपका ये सेक्शन ए पार्ट ए आपका होगा टेन मार्क्स का। और इसमें आपके दिए गए हैं unit one communication skills, two self management skills, third information and communication technology skills, fourth one unit four है एंटरप्रेन्योर स्किल्स, ग्रीन स्किल्स। तो ये टोटल आपके यहाँ बनेगा टेन मार्क्स का और इसमें से कितने कितने आपके आएंगे यहाँ नंबर ऑफ आवर्स सारे दिए गए हैं, maximum number of theory and practical यहाँ सारे दिए गए हैं। सेक्शन बी में आपके आएंगे एडवांस में यहाँ digital documentation, electronic spreadsheet, database, web system management system, web application security. तो इसके आर्ट्स बताए गए हैं, प्रैक्टिकल के बताएगा, टोटल आपका फोर्टी मार्क्स का आएगा। सो ए और बी आपका हो गया यहाँ फिफ्टी मार्क्स का। पार्ट सी में आपका प्रैक्टिकल वर्क आएगा जिसमें आपका प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन फिफ्टीन का होगा, रिटन टेस्ट टेन का होगा, वाइवा आपका टेन का होगा, थर्टी फाइव हो गए। और यहाँ पर प्रैक्टिकल वाइवा फील्ड विजिट इसमें आपका होगा, ये इस बार नया है, फील्ड विजिट इसमें होगा इस बार, जिसमें प्रैक्टिकल जो होगा आपका स्टूडेंट पोर्टफोलियो होगा वो टेन मार्क्स का होगा और वाइवा और जो भी इसमें होगा वो टोटल फाइव मार्क्स का होगा। टोटल यहाँ फिफ्टी हो गया, ऊपर फिफ्टी हो गया, टोटल यहाँ आपका हंड्रेड हो गया। तो ये आपका था पूरा एक पैटर्न जो भी आपका नंबर ऑफ एग्जाम्स एग्जाम का था, जिसमें आपके part A B C D आएंगे। उसके बाद डिटेल करिकुलम टूल्स हैं, इसमें बताए गए हैं टॉपिक्स एम्प्लॉयमेंटल स्किल्स के वो सारे बताए गए हैं, ड्यूरेशन ऑफ आवर्स कितने होने चाहिए, टोटल यहाँ कितना होगा। उसके बाद इसका जो डिटेल करिकुलम टॉपिक्स है वो कवर होंगे पार्ट एम्प्लॉयमेंट स्किल्स है, जो आप इनकी वेबसाइट से डाउनलोड कर सकें कर सकते हैं। अभी तक जब भी अपडेट होएगा उसका मैं आपको वीडियो आपको अपलोड कर दूंगा। सब्जेक्टिव स्किल्स हैं जो आपको ऊपर हमने डिस्कस किया, जो डिफरेंट यूनिट्स है, फोर यूनिट हैं, digital documentation, electronic spreadsheet, database management system, web application and security. तो यहाँ पर इसके आर्ट्स बताए गए हैं, टोटल कितने आर्ट्स बनते हैं।
नाउ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यूनिट वन में जो आपका डिजिटल डॉक्यूमेंटेशन होगा, लर्निंग आउटकम क्या क्या होंगी, थ्योरी में आप क्या क्या करेंगे, प्रैक्टिकल में क्या क्या करेंगे, स्टाइल्स, कैटेगरीज, वर्ड प्रोसेसर्स, ये सारा आप प्रैक्टिकली करेंगे। मीन टू से जो भी इसके टूल्स हैं आप सारे प्रैक्टिकल करके देखेंगे। थ्योरी में क्या होगा उसको प्रैक्टिकल कैसे परफॉर्म करेंगे। ऐसे ही आपने इंसर्ट करनी है, यूज़ करनी है इमेजेस, उसकी थ्योरी, उसके प्रैक्टिकल में क्या करना आप सारा यहाँ से देख सकते हैं। रिसाइज करना इमेज को, drawing objects, insert image, position करना इमेज को, टेम्पलेट्स के बारे में बताया गया कैसे आप टेम्पलेट को चेंज करेंगे, क्रिएट करेंगे, प्री डिफाइंड टेम्पलेट कैसे लेंगे, अपडेट कैसे करेंगे, डॉक्यूमेंट में टेम्पलेट्स को कस्टमाइज कैसे करेंगे, टेबल्स को, सारे टेबल्स के टूल्स हो गए और टेबल्स को कैसे मेंटेन करेंगे, कंटेंट्स को कैसे मेंटेन करेंगे। इंप्लीमेंट मेल मर्ज बहुत इंपॉर्टेंट और अच्छा टॉपिक है, ये सारा एक बहुत एडवांस टॉपिक है, इसको आप करके देखिए। इसमें कैसे क्रिएट करेंगे, डाटा सोर्स कैसे मैनेज करेंगे, मर्ज कैसे करेंगे, एडिट कैसे करेंगे, प्रिंट कैसे करेंगे, तो यहाँ सारा प्रैक्टिकल बताया गया है। उसके बाद ये इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट है, इसमें भी सेम ऐसी ही आपको लर्निंग आउटकम बता देता हूँ, उसके अकॉर्डिंग आप देख लेना। इसमें डाटा सिनेरियस को गोल सी कैसे करेंगे, लिंक कैसे करेंगे स्प्रेडशीट को, उसके बाद शेयर कैसे करेंगे उसको, रिव्यू कैसे करेंगे स्प्रेडशीट को, मैक्रोज कैसे क्रिएट करेंगे। बहुत अच्छी कमांड है, मैक्रोज प्रैक्टिकल करके देखिए, बहुत अच्छा होगा। और सबसे मेन चीज़, अगर आप प्रैक्टिकल अपना बेस्ट करेंगे, अच्छा करेंगे, तो आपको थ्योरी में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये मैं आपको एज एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग बोल रहा हूँ। लर्निंग आउटकम्स नेक्स्ट जो डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है, इसमें डाटाबेस को मैनेज कैसे करेंगे, कंसेप्ट जो हैं इसके डिफरेंट डिफरेंट एडवांस में एडवांटेजेस होगी, फीचर्स होगी। उसके बाद क्रिएट एडिट टेबल्स को कैसे करेंगे, सीक्वल कमांड्स को कैसे एग्जीक्यूट करेंगे, परफॉर्म कैसे करेंगे टेबल्स को, जो भी हम इसमें टेबल क्रिएट करेंगे उसमें रिकॉर्ड इंसर्ट करना, एडिट करना, डिलीट करना, टेबल को, रो को, कॉलम को सॉर्ट करना, क्रिएट करना, फील्ड्स को, रिलेशनशिप्स हो गए, सारे यहाँ पर दिया गया है। आप इनको करके देखिएगा, प्रैक्टिकली अपना थोड़ा स्ट्रॉन्ग करिए, देन सब कुछ आपका जो भी होगा वो अच्छा ही होगा। थ्योरी के अकॉर्डिंग थोड़ा प्रैक्टिकल करिए तो ज़्यादा अच्छा है। रिट्रीव कैसे करेंगे क्यूरी को, रिट्रीव मीन्स बैक एंड से आप फ्रंट एंड में कैसे लेकर आएंगे डाटा इन ए डाटाबेस, वो सारा यहाँ बताया गया। काफ़ी अच्छे अच्छे इन्होंने कंसेप्ट्स लिए हैं यहाँ पर, इनको करके देखिए। रिपोर्ट फॉर्म, रिपोर्ट कैसे परफॉर्म करेंगे यहाँ पर आप उसको रिपोर्ट विजिट की हेल्प से मॉडिफाई कैसे करेंगे, बहुत अच्छा यहाँ पर इन्होंने एक्सप्लेन किया। टॉपिक वाइज यहाँ पर उन्होंने दिया थ्योरी में क्या करना है, प्रैक्टिकल में क्या करना है। उसके बाद नेक्स्ट हम चलते हैं वेब एप्लीकेशंस में सेम ऐसी एक्सेसिबिलिटी ऑप्शंस ये हमने पिछली बार भी किए थे। उसके बाद understand network fundamental, introduction to instant messaging यहाँ सारे दिए। गूगल टॉक में कैसे अकाउंट क्रिएट करेंगे, मेल कैसे सेंड करेंगे, चैटिंग वगैरह, मैसेंजर वगैरह, ब्लॉग कैसे क्रिएट करेंगे, सारा कुछ यहाँ पर दिया गया है। ऑफलाइन ब्लॉग, ऑनलाइन ट्रांजेक्शन्स कैसे होती हैं, सिक्योर कैसे करते हैं, इंटरनेट सिक्योरिटी क्या होती है, कैसे आप साइबर थ्रेट से बच सकते हैं, एप्लीकेशन जो भी आपके ब्राउज़र वगैरह में स्टोर होती हैं, हिस्ट्री कैसे उससे सेव कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं, वर्क प्लेस सेफ्टी कैसे कर सकते हैं, प्रिवेंट एक्सीडेंट्स एंड इमरजेंसी जो आपके सिस्टम के साथ हो सकती है, सिस्टम की हेल्थ को यहाँ बताया गया कैसे मेंटेन करेंगे। सो ये सारा है इसमें, और आपको ऑर्गेनाइजेशन भी की जाएगी, फील्ड विजिट करवाया जाएगा जिसमें आपको बताया जाएगा कोई site, location, office building, computer system, tools, equipment, printer कैसे काम करते हैं, जिसमें आपको डाटा एंट्री सेंटर लिया जा सकता है, कंप्यूटर इंफ्रास्ट्रक्चर, सिटिंग पोस्चर बताया जाएगा वहाँ को, असिस्टिव टेक्नोलॉजी क्या है, मैन पावर एंगेज कैसे होंगे, उसमें total expenditure data entry centre का कैसे होगा, टोटल इनकम जो होगी एनुअल वो कैसे होगी, profit loss, any other information जो सर आपको इसमें बताया जाएगा। और जो आपकी लैब है उसमें क्या क्या होना चाहिए सारा बताया गया है कि आपके हार्डवेयर में क्या क्या होना चाहिए। टू जी बी रैम होनी चाहिए, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जी बी की हार्ड डिस्क होनी चाहिए, एल सी डी का साइज़ दिया गया है। फिलहाल कॉमनली सब कुछ होती है कि आपकी लैब में लेज़र प्रिंटर होना चाहिए, इंकजेट प्रिंटर होना चाहिए, कलर ब्लैक कोई भी चलेगा, स्कैनर होना चाहिए। तो लैब में एक आधा होता है, यूपीएस होते हैं लैब में, सिक्सटीन पोर्ट स्विचेस होने चाहिए, नेट के एयर कंडीशनर होना चाहिए, टेलीफोन लाइन होनी चाहिए, फायर एक्सटिंग्विशर होना चाहिए। सॉफ्टवेयर में देखिए ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज़ तो चली होती है, लाइनक्स भी हो अगर आपके सिलेबस में वो भी होना चाहिए, एंटीवायरस लेटेस्ट होने चाहिए आपके सिस्टम में, प्रोडक्टिविटी में ओपन ऑफिस होना चाहिए, गूगल सूट होने चाहिए, फर्नीचर में क्लासरूम चेयर वगैरह ये तो चलिए कॉमन होते ही हैं, ट्रेनर टेबल होना चाहिए, ट्रेनर चेयर होनी चाहिए। तो ये सारा कुछ यहाँ पर बताया गया। ये तो चलिए जो आपका बैकएंड है जो आपके लैब में होते हैं उनके लिए टीचर की यहाँ क्वालिफिकेशन दी है कि टीचर का जो डिप्लोमा कंप्यूटर साइंस में होना चाहिए, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर कैंडिडेट को बताया गया एक्सपीरियंस वगैरह कितना होना चाहिए, एज वगैरह होनी चाहिए, बैचलर डिग्री होनी चाहिए कंप्यूटर एप्लीकेशन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, like B S C A, B C S C, B S C, M S C information technology में, पी जी सी होना चाहिए, डॉइक उसके पास डिप्लोमा सर्टिफिकेट हो तो भी चलेगा, उसने किया। तो ये सारा कुछ काफ़ी अच्छा इन्होंने इस बार एक्सप्लेन किया, पिछली बार के सिलेबस में इतना अच्छा नहीं था, काफ़ी ज़्यादा इसमें एक्सप्लेन किया और सब कुछ बताया। बाकी ये गाइडलाइंस वगैरह आप सर्च कर सकते हैं N A N Q F की, जो भी यहाँ नेशनल क्वालिटी एश्योरेंस फ्रेमवर्क है, बहुत अच्छी अच्छी इसमें इस बार बातें दी गई हैं। तो मुझे भी काफ़ी अच्छा लगा सिलेबस देख के। आप इसको देखिए, इसको करके देखिए, किसी भी तरह की आपको प्रॉब्लम है वो पूछिए। कैरियर अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में बहुत अच्छा यहाँ पर दिया गया है कि बैंक सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर में आप जा सकते हैं, marketing companies, accounting companies, human resources, M N Cs हो गए, study centre, school, university, hospitals, insurance firm, small scale business, सारा कुछ दिया गया, वर्टिकलिटी, मोबिलिटी दिया गया। टोटल ये आपका 15 पेज का सिलेबस है, इसमें बहुत मतलब डिटेल में दिया गया, इसको करके देखिए, समझिए। लिंक इसका जो है वेबसाइट का और सिलेबस का डाउनलोडिंग लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप इसको डाउनलोड करके अपना सिलेबस देख सकते हैं कौन कौन सा। बाकी सारी मैंने एक्सप्लेनेशन वीडियो में दे दी है, उसको देखिए। कोई भी प्रॉब्लम आती है कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और साथ के साथ हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, सो that in future जो भी ऐसी लेटेस्ट अपडेट आएगी उसका नोटिफिकेशन आपको मैं टाइमली देता रहूँ। नेक्स्ट वीडियो में आपको क्लास नाइन्थ के बारे में बताऊंगा, उसमें क्या क्या सिलेबस आया, तो उसके लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। So thank you friends for watching this video and for your precious time.